हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त ArchanaGupta अपने ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। जय माता दी। दोस्तों, इस समय नवरात्रि चल रहे हैं। माता दुर्गा स्वयं साक्षात रूप में इस पृथ्वी पर विचरण कर रही हैं। वो अपने भक्तों की हर इच्छाओं मनोकामनाओं को पूर्ण करती हैं। तो ये 9 दिन बहुत ही ज़्यादा विशेष होते हैं। इस समय हमें माँ को मनाने के लिए हर प्रयत्न, हर जतन करना चाहिए अपनी इच्छाओं मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए, क्योंकि इस 9 दिनों में जो भी हम आराधना पूजा करते हैं उसका हमें शीघ्र फल मिलता है और वो इच्छा और मनोकामना हमारी शीघ्र पूरी हो जाती है। लेकिन हमें सही विधि पता हो तब हम इस प्रयोग को और आसानी से कर पाते हैं। मैं आज आपको इस उपाय जो आज मैं आपको देने वाली हूँ प्रयोग, उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह से माता को 9 दिन लगातार उनके पसंदीदा चीज़ों का भोग लगाकर आप माँ का वरदान प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही अमृत की बूंद और जादुई अक्षर दूंगी, राहु काल और अभिजीत मुहूर्त का समय बताऊंगी और जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए भी शुभ अंक लेकर आई हूँ। दोस्तों, हम प्रतिदिन किसी न किसी समा-, समस्या को लेकर तनावग्रस्त रहते हैं। हमारे जीवन में तनाव कि-, किसी न किसी रूप में हमारे साथ ही रहता है। कभी हमें बिजनेस का तनाव रहता है, कभी हमें धन संबंधित हानि हो रही है उसका तनाव रहता है, कभी स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं बनी रहती हैं, कभी हमारे निजी, अ, जीवन में पति पत्नी में आपसी सामंजस्य नहीं रहता है, तकरार होती रहती है, या बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता और हम तनावग्रस्त होते रहते हैं। तो क्यों ना कुछ ऐसे सरल से हम प्रयोग कर लें जिससे कि हम इस तनाव से मुक्ति प्राप्त कर सकें। मैं जो आपको नियमित अमृत की बूंद और जादुई अक्षर देती हूँ उसका उद्देश्य ही यही है कि आपके दिन को शुभ बनाना, आपके मानसिक तनाव को दूर करना, आपके जन्मांक के कोई भी ग्रह जो आपको पीड़ा दे रहे हों धीरे धीरे उनको बैलेंस करना, यही मेरे इन प्रयोगों का मकसद है। जब आप इन प्रयोगों का नियमित और दोनों प्रयोगों का एक साथ आप प्रयोग करते हैं और नियमित करते हैं तब आप देखते हैं कि 8-10 दिन में ही आपको इनसे विशेष फल मिलने लगते हैं। आपको सबसे पहले तो मानसिक तनाव से मुक्ति मिलने लगती है। मेरे अमृत की बूंद और जादुई अक्षर ग्रहों पर आधारित हैं। आप किसी भी राशि के व्यक्ति हों, आप विश्व में, भारत में, भारत से बाहर किसी भी देश में आप रहते हों, ये 10 वर्ष के बच्चे से लेके 90 वर्ष तक के महिला, पुरुष, बुजुर्ग, बच्चे सभी के लिए समान रूप से उपयोगी और प्रभावी हैं। इन प्रयोगों को करके आप प्रतिदिन जब आप इन प्रयोगों को करते हैं तो जन्मांग का आपका एक ग्रह संतुलित होना शुरू हो जाता है। प्रतिदिन के एक उपाय से एक ग्रह संतुलित होता है। इस तरह जब आप लगातार करते हैं तो आपके नौ के नौ ग्रह प्रतिदिन उपायों से संतुलित होना शुरू हो जाते हैं। जो ग्रह हमें पीड़ा पहुंचा रहे होते हैं उनकी पीड़ाएं शांत होती हैं, जो कमज़ोर होते हैं उनमें बल आता है और जो शुभ होते हैं उनकी शुभता और बढ़ने लगती है। क्योंकि ये समस्त सृष्टि नौ ग्रहों पर ही आधारित है। नौ ग्रहों के प्रभाव से ना तो सूर्य और चंद्रमा बच पाए हैं और ना ही आम इंसान बच सकता है। हम ग्रहों के प्रभाव से ही हमारा प्रतिदिन, हमें ग्रहों के प्रभाव से ही हमारा दिन, दिनचर्या चलती है। कोई दिन हमारे लिए विशेष लाभदायक होता है, कोई हमारे लिए बहुत ज़्यादा ही परेशानी भरा होता है। तो इस सब ग्रहों की वजह से ऐसा होता है, ग्रहों की चाल की वजह से होता है। मैं प्रतिदिन ग्रहों की परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को तैयार करती हूँ। इन प्रयोगों को करने से आपको सबसे पहले तो मानसिक शांति का अनुभव होने लगता है, आपको तनाव से मुक्ति मिलने लगती है, आपकी सोच पॉजिटिव होने लगती है, आपकी ऑरा क्लीन होने लगती है और आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। इसके साथ में ही जिस काम में आपको बार-बार कहीं रास्ते ही नज़र नहीं आ रहे होते हैं, उन कार्यों से बाहर निकलने के लिए आपको रास्ते मिलने लगते हैं और आपके थॉट्स इतने ज़्यादा पॉजिटिव हो जाते हैं कि आपको कोई भी समस्या बड़ी नहीं लगती है। और जब ग्रह आपका सपोर्ट करने लगते हैं तब ये समस्या आपकी धीरे-धीरे समाप्त हो जाती हैं। 18 october 2020 दिन रविवार, आज का राहु काल है शाम को चार बजकर तीस मिनट से पाँच बजकर पचपन मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ और नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। आज का अभिजीत मुहूर्त का समय है ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से बारह बजकर पच्चीस मिनट तक। इस समय आप कोई भी शुभ और नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। aakjiamritkibund में आपको एक कप पानी में एक चुटकी दालचीनी पाउडर, एक तेज पत्ते का पत्ता, दो चुटकी हल्दी पाउडर और एक गुड़ की डली डालकर आप इस मिश्रण को उबाल लीजिए और छान कर खाली पेट चाय की तरह से इसका सेवन कीजिए। अगर आपका व्रत है तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें प्राकृतिक हैं जो कि माँ को अर्पित की जाती हैं और माँ को ये सारी चीज़ें अति पसंद हैं। तो आप चाहें तो इस मिश्रण का आप माँ को भोग लगाकर भी आप इसको ग्रहण कर सकते हैं। नौ दुर्गा में इस मिश्रण को आप सेवन कर सकते हैं। प्रयोग पूरा हुआ। आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ कि माता ब्रह्मचारिणी का दिन है, जो कि माता का दूसरा दिन है। इस दिन माता ब्रह्मचारिणी को चीनी का भोग लगाया जाता है। आप माता को चीनी का भोग लगाएं, उसमें से आप मात्रा में आपकी जो श्रद्धा हो उतना भोग लगाएं। ज़्यादा हो सके तो आप ज़्यादा का भोग लगा लें। थोड़ा सा अपनी, अपने लिए निकाल कर उसमें से चीनी, बाकी का आप किसी गरीब को दान कर सकते हैं।
माता के जो हम नौ रूपों की पूजा करते हैं प्रतिदिन, अगर आपने अखंड दीपक नहीं जलाया है, आपने घट स्थापना स्थापना भी नहीं की है और आप चाहते हैं कि माँ की आपको पूरी आपके माँ आपके पास मेहरबान रहें, आपकी सभी इच्छाएं मनोकामनाएं पूर्ण करें, तो आप इस तरह से भी माँ को मना सकती हैं। प्रतिदिन माँ की पसंदीदा चीज़ का भोग लगाकर। और मैंने आपको कल एक मंत्र का जाप दिया है, उस मंत्र का भी आप जाप कीजिए। आप नौ दिन लगातार अपना मंत्र का जाप कीजिए, अपनी मनोकामना बोलिए, आप देखेंगे कि माता रानी इस मंत्र को अति शीघ्र आपकी उस मनोकामना को पूरा करेंगी। साथ में ये भोग भी लगाइए। जैसे मैंने आपको बताया ब्रह्मचारिणी माता को आप चीनी का भोग लगाइए, उस चीनी में से थोड़ी सी चीनी अपने लिए रखकर किसी गरीब को उस चीनी को दान कर दीजिए। तो इस तरह से भी आप मात्र छोटे-छोटे प्रयोगों के द्वारा भी माता की पूरी श्रद्धा और भक्ति कर सकते हैं और माँ से पूरा वरदान प्राप्त कर सकते हैं। aajkajaduiakshar है मदन वाला माँ। इस माँ शब्द को आप रेड कलर के पेन से लेफ्ट हैंड पर कहीं भी लिखकर छोड़ दीजिए। रेड कलर पर के पेन से लिखिए, चौबीस घंटे तक इसे लिखा रहने दीजिए। दूसरे दिन आप नहाएंगे धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द दूंगी, आप उसको फिर से लिख लेंगे। आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन इसका माँ ही होना चाहिए। आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं तो एक छोटी सी सफ़ेद कागज़ की चिट पर लिख लीजिए, फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रखिए, चौबीस घंटे तक अपने पास रखिए। दूसरे दिन फाड़कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। आप मेरे ये प्रयोग कर रहे हैं तो आप मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आकर अपने अनुभव शेयर कीजिए, जिससे कि और लोग भी आपके अनुभव शेयर कर पढ़कर इन उपायों को करने के लिए प्रेरित हों। मैंने अभी आपको माता की नवरात्रि में कैसे माता की स्थापना करें, किस तरह से माँ के मंत्र का जाप करें, और अब मैं आपको नियमित अब ये भोग बताऊंगी। तो अगर आपने मेरे ये वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए और आपको मेरे सारे वीडियो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे मेरे चैनल पर जाकर। आपने मेरे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं तो पहले मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को ऑल पर कर लें, जिससे कि मेरे द्वारा बनाया गया किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो और आपसे कोई भी वीडियो छूटे ना। मैं मात्र आपको इतने सरल सरल प्रयोग बताती हूँ जिसमें कि आपका समय नहीं लगता है और आपको इजीली आप अपने घर के सामान से ही उन प्रयोगों को कर पाती हैं। तो आपको इन प्रयोगों को अवश्य करना चाहिए। आप जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनका ये वर्ष शुभ हो, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। उन सभी व्यक्तियों को जिनका बर्थडे है वो या जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है वो पति पत्नी दोनों एक वाइट कलर के पेन पेपर पर रेड कलर के पेन से नौ का अंक लिखें, यानी नाइन नंबर लिखें। उसमें थोड़ा सा जो ईश्वर भगवान को आप अर्पित करते हैं जिसे हम रोली भी बोलते हैं या सिंदूर भी बोलते हैं, उसे थोड़ा सा उसमें बांध लीजिए और उसको बांधकर अपने पर्स या पॉकेट में रख लीजिए। वर्ष भर इसको अपने पर्स में ही रखा रहने दीजिए, ये आपको वर्ष भर शुभता प्रदान करता रहेगा। आप मुझसे अपनी किसी समस्या का निदान चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight zero double seven five zero six five one zero. इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज के द्वारा प्रोसीजर जान सकते हैं। आप किसी भी ऐसी समस्या के बारे में जानकारी चाहते हैं जो सभी के लिए उपयोगी और प्रभावी हो और सभी लोग इस समस्या का उपाय जानना चाहते हैं, तो आप मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में उस समस्या को लिखिए, उस क्वेश्चन को लिखिए, मैं उस पर आपके लिए वीडियो अवश्य बनाऊंगी। और आपको अगर मेरे ये वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो इन्हें अपने फैमिली मेम्बर्स में, फ्रेंड सर्कल में और अपने सोशल मीडिया के अकाउंट पर आप शेयर करते जाइए, जिससे कि और लोगों को भी इन प्रयोगों को करके शुभता प्राप्त हो, वो भी अपने जीवन से तनाव से मुक्ति पा सकें और अपने जीवन में खुशहाल ज़िंदगी जी सकें। साथ में ही नवदुर्गा के जो माता के दिन चल रहे हैं, इनमें जो मैं दिव्य आपको प्रयोग दे रही हूँ उन्हें भी आप कीजिए, आपको माता का आशीर्वाद हंड्रेड परसेंट मिलेगा। मैं कल फिर मिलूंगी ऐसे ही अपने दिव्य और अनोखे प्रयोगों के साथ। धन्यवाद।